सब्जी को एक बावल में निकालेंगे यह सब्जी बहुत ही टेस्टी बनी है इसको रोटी प्रांठा चावल किसी भी चीज के साथ सर्व कर सकते हैं नमस्ते में सुमलता दिक्षित आज में अपनी कीचन में सोयविन की बड़ी और शिमला मिर्च की सब्जी की रेस्पी शेय के लिए और दो शिमला मिर्च है बीज निकली हुई और कटी हुई इस तरह से इस बरतन में तीन बड़े चमच कुकिंग ओल टाला है जो भी खाते हो डाल सकते हैं और इसमें यह बड़ियां डाल देंगे और इनको शैलो फ्राइब कर लेंगे बड़ियों को डाल सकते हैं पर इस तरह से बनाने में ज्यादा स्वाज लगती है सब्जी और अब यह फ्राइब हो चुकिए इनको निकाल लेंगे प्लेट में और इसमें तीन बड़े चमच तेल ओर डाल दिया और आदा छोटा चमच जीरा डाल देंगे चुथाई चमच हींग जीरा पक जाने पर द आधा छोटा चमच लाल मिरच पाऊडर आदा छोटा चमच छिपी ए भूहांगे में लेटर ढूहलाच तो प्रेट और पेस्ट हुआ सकते अब इस मसाले को लगातार चलाते भूंएंगे अगर अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार है तो इसे सब्सक्राइब कर देना बेल को प्रेस कर देना जिससे आपको मेरे आने वाले वीडियो की नोटिफिकेशन मिलेगी और अगर आपको मेरी रैस्पी अच्छी लगती है तो इसे लाइक कर देना और ज्यादा से ज्यादा इसको और कॉमेंट शक्षिन में जुरूर बताना ये रैस्पी आपको कैसी लगी इस सब्जी को खाकर बाक्ती सब्जियों का स्वार बोल जाएंगे मसाला अच्छी तरह से पक चुका है और इसमें से तेल अलग हुए है और अब इसमें बढ़िया और शिमला निर्च डाल देंगे स्वादन उसार नमक भी डाल देंगे और अब इन सब चीजों को अच्छी तरह से मिक्स करेंगे एक कप पानी डाल देंगे आदा छोटा चम्मच कसूरी मेथी मिक्स करेंगे और अब धक्कन लगाके पकाएंगे गैस की फ्लेम को भी थोड़ा काम कर देंगे और बीच बीच में इसको चलाते भी रहेंगे ड़क्कन लगाके सब्जी को पकते हुए चार मिनट हो गए है सब्जी पक चुकी है शिम्मला मिर्च को थोड़ा क्रंची रखेंगे आदा छोटा चम्मच गर्मसाला डाल देंगे अड़ा धन्या भी डाल देंगे कटा हुआ मिक्स कर देंगे गैस की फ्लेम को बन कर देंगे सोय बिन बड़ी और शिम्रा मिर्श की सबजी बन कर त्यार है चलिए मिलते हैं अच्छी सी नई रेस्पी के साथ बाई